बोका गई ले नेपाल अब कैसे रहा बूबा करीया वोका गई ले नेपाल बोका गई लो नेपाल देखिये हला कि फगुआ में तो हर कोई जवान हो जाता है बुड़ो देवर लगता है लेकिन ही तो वाकई में अभी जवान है देखिया आज जूट नहीं बोलना चाहिए आपका बात का कोई बूरा भी नहीं मानेगा सबसे स्मार्ट विधायक कौन लगता है अमित मंदल सबका पसंद वही है क्या करें जो है वो है इसलिए तो जूट नहीं आपने बोला जूट नहीं बोले सबसे स्मार्ट पत्रकार पांडे जी सच में विपिन के बाद फिर जूट आप एक बात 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 तैये सबसे बढ़िया होली जो यादगार एक दम रहा हो इस समय मैं अपने पिता के साथ मना पाया उनके जाने के बाद मेरा पहला होली है पिछले बार मना नहीं पाये और दूरभाग यह यह है कि इस बार भी शायद अपने छेतरवासियों के साथ नहीं मना पाऊऊपला क्योंकि मेरी मां हस्पताल में भरती है मेरे बिल्टा हस्पताल में भरती है तो कोशिश करूँगा कि राजबासियों के खुशी में अपना खुशी ढूंड़ो लेकिन होली वही था जब मेरे पिता मेरे साथ पिता को आप हमेशा मिस करते हैं ये देखने को मिलता है लेकिन होली में कोई फगवा का गीत आपको याद हो जब बचपन में लोग गाते हो आप नाशते हो देखे होली का गीत किसी को याद नहीं रहता है जब ले जाती है ना तो ले में सभी लोग गा देते हैं आप ले दीजिए हम भी उसी में गा देंगे हम क्या ले देंगे, हम गा रहे हैं, आप मेरे साथ गाईएगा यह कुछ गलत मत गवा दीजेगा यह कि दम गलत नहीं गाईगा आप भी जूट मत बुलिएगा बोका गई ले नेपाल बोका गई ले नेपाल अब कैसे रहा भूबा करिया बोका गई ले नेपाल अब कैसे जी अबूबा करिया बोली में अनुप जी, कैलन, एलान असाब पत्रकार के भी जूट हर्र, हर्र, हर्र फाइनल हो गया, जगा बता दीजिए, यहाँ पर इंतदाम हो जाएगा तुमने तयारी कहा से की मैं नाइब्यम को बढ़ाई देता हूँ आप जो सपना देख रहा है, उस सपने को हम दोनों मिलकर पूरा करेंगे